नमस्कार, मैं हूं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं पटना की 11 फटाफट खबरों को। इंटर वार्षिक परीक्षा का रिजल्ट आज तीन बजे होगा घोषित। इंटर वार्षिक परीक्षा का रिजल्ट बुधवार को तीन बजे घोषित किया जाएगा। रिजल्ट की घोषणा बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी करेंगे। इसकी जानकारी बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने दी है। उन्होंने बताया कि रिजल्ट घोषित करने के मौके पर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार भी मौजूद रहेंगे। बिहार बोर्ड लगातार तीसरी बार देश में सबसे पहले इंटर का रिजल्ट जारी करेगा। रिजल्ट बोर्ड की वेबसाइट पर जारी किया जाएगा, यानी कि छात्र अब अपना परिणाम Bihar board online dot Bihar dot G O V dot I N पर जाकर देख सकते हैं। मानदेय के लिए ग्राम रक्षा दलों ने किया प्रदर्शन, पुलिस ने किया लाठीचार्ज। बिहार के ग्राम रक्षा दल और पुलिस मित्र नियमित मानदेय भुगतान और स्थायीकरण की मांग को लेकर के कई दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं। इस बीच आज मंगलवार को ग्राम रक्षा दल और पुलिस मित्र ने बड़ी संख्या में हाथों में कटोरा लेकर राजभवन मार्च करने के लिए पहुंचे, लेकिन इनके मंसूबों पर पुलिस ने पानी फेर दिया और भीड़ को लाठियों से खदेड़ दिया। पुलिस ने ग्राम रक्षा दल और पुलिस मित्र के प्रदर्शन को रोकते हुए भीड़ को तितर बितर करने के लिए उन पर लाठियां भी चलाई। आपको बता दें कि मानदेय और स्थायीकरण की मांग को लेकर गांधी मैदान में भिक्षाटन करते हुए प्रदर्शन किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहटा सरमेरा पथ का किया निरीक्षण। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहटा सरमेरा सड़कों का निरीक्षण किया। इसके तहत ही सीएम नीतीश ने बिहटा से सरमेरा तक बन रहे सड़क का निरीक्षण तो किया ही, साथ ही बिहार पथ निर्माण विकास निगम सड़क का निर्माण कर रहा है, इस बात की जानकारी भी दी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि चौरानवे किलोमीटर लंबे स्टेट हाईवे का निर्माण करीब 1916 करोड़ रुपए में हो रहा है। उम्मीद है कि इसी साल जून में इसको शुरू किए जाने का लक्ष्य रखा गया है, जिसके बाद ही मुख्यमंत्री ने निरीक्षण के दौरान अधिकारियों को काम में तेजी लाने का निर्देश दिया है। मोबाइल में मिले सौ से अधिक नंबरों की जांच में जुटी पुलिस। हाल ही में पटना में पकड़े गए आरोपित राजकिशोर रॉय और राजकुमार रॉय के जब्त मोबाइल में सौ से अधिक संदिग्ध लोगों के नंबर पाए गए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इनकी गिरफ्तारी हथियार और शराब की सप्लाई करने के मामले में हुई थी। पुलिस को आशंका है कि ये नंबर उन लोगों के हैं जिनके ठिकानों पर आरोपितों की तरफ से शराब की होम डिलीवरी की जाती थी। पटना के Beur Jail से फोन कर अपराधी ने मांगी रंगदारी। पटना में Beur Jail के अपराधी हर दिन के साथ हाईटेक होते जा रहे हैं। पटना के Beur Jail में बंद अपराधी पंकज शर्मा ने मंगलवार को व्यापारी से रंगदारी तक की मांग कर ली। आप भी जरूर इसको सुनकर शौक होंगे, लेकिन ये सच है। जेल से फोन कर पंकज ने राजीव नगर के बिजनेसमैन से पैसे की मांग की। इतना ही नहीं, पैसे नहीं देने पर जान से मारने की धमकी भी दी है। पीड़ित की तरफ से सूचना देने पर जब पुलिस छापेमारी करने पहुंची तो पंकज अपने वार्ड से गायब मिला। मंटू सिंह के सेल से मिले पंकज के पास से मोबाइल बरामद किया गया है। बिहार में कोरोना अब अपने समापन की ओर। बिहार में कोरोना अब छूमंतर होने लगा है। आलम कुछ यूं है कि बिहार में हर दिन के साथ कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन साझा की गई जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में 9 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या पैंसठ पर पहुंच गई है। वहीं हम राजधानी पटना की बात करें तो पटना में एक बार फिर से एक भी मरीज की पुष्टि नहीं हुई।
Patliputra University में इन छात्रों को मिला स्पॉट एडमिशन का मौका। Patliputra University में एडमिशन लेने की इच्छा रखने वाले छात्रों के लिए अहम सूचना। Patliputra University सत्र में नामांकन लेने वाले पंजीकृत छात्र छात्रा जो ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू में भाग लिए हों, लेकिन किसी कारण से नामांकन छूट गया है, वैसे छात्र दोबारा से नामांकन करा सकते हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार पीपीयू में एमबीए के स्पॉट एडमिशन के लिए 21 मार्च से 24 मार्च की संध्या 5 बजे तक पोर्टल खुला रहेगा। नामांकन पोर्टल पर एमबीए की सीटों को दर्शाया गया है। पटना में हो रही आलू की जुताई रहित खेती। पटना में आलू की खेती का नया मॉडल तैयार किया गया है, जो कि भारतीय आलू अनुसंधान परिषद ने किया है। इस नए मॉडल को जीरो टीलेज यानी कि जुताई रहित खेती कहा जाता है। इससे किसानों को कई तरह के फायदे मिलेंगे। कम लागत में अधिक पैदावार होगी। वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर शंभू कुमार ने इसकी जानकारी दी है। साथ ही बताया है कि इस मेथड में आलू के कंदों को 20 सेंटीमीटर की दूरी रखते हुए खेत में बिछा दे। इससे आलू नीचे मिट्टी में नहीं जाकर धरती की सतह पर पैदा होते हैं। पटना नगर निगम पर 19 करोड़ का बिजली बिल बकाया। पटना के सरकारी कार्यालय में बिजली का करोड़ों का बकाया है। आलम कुछ यूं है कि नोटिस के बाद भी बिल जमा नहीं किया जाता। मिली जानकारी के अनुसार पटना नगर निगम के पूर्वी सर्किल में निगम का उन्नीस दशमलव सात छह करोड़ का बकाया है, जबकि बुडको कार्यालय पर बारह दशमलव शून्य आठ करोड़ का बकाया चल रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप ही बकाया की रकम बढ़ी तो पेसू ने निगम के चार अंचल कार्यालय और ग्यारह संप हाउस की बिजली काट दी। आदेश जारी किया गया है कि बकाया बिल का भुगतान करने के बाद भी बिजली का कनेक्शन जोड़ा जाएगा। परंपरागत मछुआरों की सूची जारी करने की उठी मांग। बिहार में परंपरागत मछुआरों की सूची जारी करने की मांग की गई है, जो कि बिहार राज्य मत्स्यजीवी सहकारी संघ लिमिटेड के प्रबंध निदेशक ऋषिकेश कश्यप ने सरकार द्वारा सदस्यता अभियान शुरू करने से पहले मांगी है। प्रबंध निदेशक की माने तो मत्स्य विभाग, सहकारिता विभाग टाल मटोल करता रहा है। अब सदस्यता अभियान को लेकर मछुआरों में काफी भय व्याप्त हो गया है कि उन कहीं उनकी सदस्यता को ही ना गायब कर दिया जाए। पहले के साल में देखा गया है कि परंपरागत मछुआरों की सूची में गैर मछुआ जाति के सदस्यों को शामिल किया गया है। पटना के गांधी मैदान में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। पर्यटन के तौर पर पटना का गांधी मैदान भी अपने आप में विशिष्ट महत्व रखता है। इसका ऐतिहासिक महत्व है। महात्मा गांधी का विश्व में सबसे ऊंचा प्रतिमा यहीं पर स्थापित है। भारत की आज़ादी से जुड़ा कई रैली यहाँ से निकली है। कई महापुरुषों ने इस स्थान पर अपना यादगार भाषण भी दिया है। ये मैदान साठ एकड़ से भी अधिक क्षेत्रफल में फैला हुआ है। यहाँ आकर आप अलग ही प्रकार का आनंद ले सकते हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नाजिम हुसैन, राम उदित नारायण, आर के विराट, मनोज सिंह, कुमार संजय, अभय कुमार सिंह, प्रद्युमन रॉय, संजीव कुमार, चंदन कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी पटना में बिहार सरकार ने विकासात्मक कार्य किए हैं या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।